हेलो इस्टुडेंट्स मैं तॉफिक खान आपका अपनी क्लास में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं बच्चो आज हम लोग इस वीडियो के अंतरगत वैद्दोत रासायन लेसंग जो है उसका अगला टॉपिक संचारण पढ़ेंगे संचारण जिसे इंगलिस में कोरजन कहते हैं तो संचारण क्या है पहले इसकी में डेफिनिशन लिखता हूं फिर आपको समझाता हूं जब किसी धातु की सतह वायु तथा नमी द्वारा संचारित होती है संचारित होती है तो यह क्रिया संचारण कहलाती है जैसे कि लोहे में जन्ग कॉमा चांदी में जन्ग आजी आजी आगे भी एक्जामपल है बेटा जैसे तामबा ले लिजी तामबे पर आप देखते हैं कुछ दिनों तक तामबा रखा रहता है तो उसकी उपर एक हरे रंग की परण जम जाती है नष्ट होने की यह क्रिया संचारण कहलाती है संचारण का मतलग क्या नष्ट होना धीर दिन समाब्त होना जैसे लोहे में जन्ग लगना ये बाते का बिलकुल अच्छे सा जानते हैं लोहे में चार्बन डायकसाइट तसा सलफर डायकसाइट से क्रिया करके काली पढ़ने लगती है उसे ही चांदी का जंग कहते हैं आपके स्लेबश में है बच्चो लोहे में जंग लगने की क्रिया विधि को इसपश्ट कीजिए हम आज इस टॉपिक पर सीखेंगे लोहे में जंग लगने की क्रिया विजी कैसे लोहे में जंग लगता है बच्चों जैसे आप लोहा लिए लोहा लेने के बाद आप उसे वायू मंडल में रख दिये वायू मंडल में जो हाँ पर वायू के वह संपर्ग में रखे तो माले ज कोई गहरापन हो कोई गड़ापन हो तो माल जो उसी दरार में जो वायू मंडल की जो वायू है जो वायू मंडल की जो वायू है वायू में नमी है तो नमी किसी एक हिस्से पर आकर इखटा हो गई जम गई बैठ गई तो यहां पर यह जलका एक अडू जो है वो आकर इस लोह लोहे का जो हिस्सा जलके संपर्क में है तो लोहे का इतना हिस्सा आप देख रहे हैं जलके संपर्क में होता है वो एनोड की तरह कारता है तथा लोहे का वो हिस्सा जो वायू के संपर्क में है यानि यहां से लेके देखिए यहां तक यहां से यहां तक ठीक है यह साइड वा वायू के संपर्ग में है, बच्चों वो किस तरह विवहार करेगा, कैथोर्ड की तरह, तो ये मैं बाहर से बनाता हूं, ये कैसा विवहार कर रहा है, कैथोर्ड की तरह विवहार कर रहा है, ठीक है, आप जानते हैं, कि एनोड पर कहे की क्रिया होती है, आकसी कर्ण की क्रिया होती है ठीक है तो देखिए मैं लिखता हूँ कैसे अक्सिकन हो रहा है एनोड पर कि एनोड पर क्या होता है ऑक्सिडेशन यानि एलेक्ट्रानों की हानी होती है तो बच्चों यहां का जो एफी है जो आईरेन है वह एफी कि वह एफी जो है उसका अक्सिकन हो जाएगा अक्सिकन होगा यानि इसमें से अलेक्ट्रान मुक्त होंगे तो एफी टू पॉजिट्व प्लस टू इलेक्ट्रान मुक्त हो गए एफी टू पॉजिट्व को बच्चों हम लोग फेरस आयन कहते हैं ठीक है इसके बाद बच्चों यह जो फेरस आयन है यह वापस वायू की उपस्थिती में इसका फिर से आक्सी करन होता है तो यह बन जाता है एफी थ्री पॉजिटिव में और इससे एक अलेक्टरान वापस फिर से मुक्त हो जाता है इसे बच्चों हम लोग कहते हैं फेरिक आयन फेरिक आयन ठीक है तो एनोड पर इतना काम हुआ बच्चों ठीक है अब कैथोड पर क्या काम होता है वो देखें तो देखेंगे कैथोड पर क्या कार होता है तो बच्चो देखिए, F e जो है, यहाँ पर जो सतह का F e है, वो क्या करता है, इलेक्टरानों को मुक्त करता है, और किसमें बदल रहा है वो, F e 3 positive है, ठीक है, तो बच्चो यह जो इलेक्टरान है न, वो चले जाते हैं, कैथोर्ड के साइड, कैथोर्ड की तरफ चले गए, तो बेटा, यहाँ पर एक एलेक्टरान तो है नहीं, कई एलेक्टरान होगी, क्यों यहाँ पर कई एक ही काथी करण होगा, तो उसके द्वारा निकलने वाले एलेक्टरानों की संख्या भी कई होगी, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, कोई N एलेक्टरान, जो है, कैथ कहा है क्यातोड यह है रहे हिस्सा जो आई के संपर्क में है तो कैतोड पर बच्छो लोगा किसे क्रिया करती है H-Plus-Ion से और वो भी कितने 4H-Plus-Ion 4H-Plus पानी बनाना है सीधे सीधे जो हमारा Oxygen है वो Hydrogen से क्लियागर के जल में बदलने वाला है लेकिन H-Plus-Ion कहां से आया ठीक है साथ ही साथ आपको पता है 4H-Plus यानि यहाँ पर 4E की कमी है तो यहां से जो अलेक्टरान नोट से कैथोर्ड क्यूर जा रहे हैं उसमें से यहां पर मेंशन कर लेते हैं तो बच्छों जैसे यह आपस में क्रिया करता है तो बना लेता है तो फिर बारी आएगी कि चाहिए ऑक्सिजन तो समझ में आ रहा है नियुक्त बायू इंडल में जो जल है वाहि में जो नमी है पर क्रिया करती है तो बना लेता है H2CO3 Carbonic Acid बना लेती है और Carbonic Acid जो है Weak Electrolite है ठीक है 2H plus Ion में Plus Carbonate Ion में ठीक है Carbonate Ion वापस Carbon dioxide में चला लिए जैसा कि आपको पता है यह हिस्सा कैथोर्ड की तरह कारी कर रहा है यानि रड़ाप्लक है तो बच्चों यह जो H plus है तो धीरे धीरे कहां पर आए जा पैथोर्ड पर आकर इखटा हो जाए उपर सतर पर इखटा हो जाए तो समझ गया है हमने कहां से H plus Ion प्राप्त कि तो बच्चों यह किस में बदल गया जल में बदल गया ठीक है अब आगे देखते हैं हमारे पास यह फेरिक आयं बना है यह फेरिक आयं जो है यह oxygen के oxide से oxygen के oxide से क्रिया करें लेता है और oxide की oxidation state होती है minus two तो बच्चों इसके साथ यह क्रिया करेगा योग करेगा तो बच्चों आपको पता है जब दो पर माड़वें आपस में मिलती है हैं दो पर मोड़नों अपसे मिलती हैं तो उनकी सभी हो जाती है अधला बदनी हो जाती इसकी जहां पर चली जाएगी दो यहां पर आ जाए रहे जाए एप एक संख्या 2 हो जाएगी और फिर टू ओ त्री ठीक है तो एफ़ी टू ओ थ्री बन आप ठोटो किसी भी एक इससे पना लेता है पपड़ी जैसा बना लेता है और यह जो उहार होता है कैटोड पर जमा हुए जल यह कैटोड पर कार लेता है क्रिया कर लेता है तो क्रिया करने के बाद बना लेता है FE2O3 के कोई X अडुजल के साथ मिला लेता है और बना लेता है जंग ठीक है तो लोहे पर क्या बना लेता है वो जंग बना लेता है तो देखें आप क्या देख रहे हैं बच्चो इस topic के अंतरगत आप देख रहे हैं कि लोहे में जो ये पूरी kriya हो रही है ठीक है ये वैज़ो तरह सायनिक kriya है ये जो kriya हो रही है जंग लगने की इसी में आप देख रहे हैं लोहे के टुकड़े में cathode भी है और anode भी है और अगर cathode और anode दोनों है तो इसका मतलब ए अगर खाली anode को लेकर चलते हैं है तो वह अरधविकriya है क्या तो अभी करिया और आपस में मिला दे तो बच्चे संपूर्ण अभिक्रिया यानि सेल की अभिक्रिया तो देखिए तो क्या हो रही है हमारे पास सभी प्रिया सबसे पहले यहां से लिखुरा हुआ है ठीक है अनोर्ड कि अनोर्ड पर क्या रियक्शन हो रही है आप देख रहे हैं अनोर्ड पर जो एफी है यह बदर रहा है अनोर्ड पर जो काम हुआ है यहां तो जो फेरस आयन बन रहा है अनोर्ड पर बस खाली इतना काम हुआ है यहां तो जो फेरस आयन बन रहा है अनोर्ड पर वह वापस ऑक्सीजन की उकस्तित में फिल से अपना आक्सिकड़ करता है लेकिन अनोर्ड पर तो बस खाली इतना ही काम हुआ है तो बस हम इतना ही काम लिखेंगे कैथोर्ड पर क्या हुआ है बच्चो कैफोर्ड पर ये रियक्षन है आपकी O2 प्लस 4H प्लस 4E- 2H2O दो अर्था भी क्रियाई हो गए एनोड की और कैफोर्ड की और इन दोनों को अगर मिला कर लिखा जाए संपोर्ड रियक्षन लिखा जाए आप रियक्षन क्या कहती है संपोर्ण संपोर्ड अभिक्रिया इसकी क्या होगी तो भाच्चों सबसे पहले आप देख hani यह इस दोनों को मिला के लिखने के लिए हमको Eliktrano के संख्या वराबर कर दी होड़ेगी Eliktrano की संख्या वराबर नहीं देखे यहाँ पर उत्हां पर दो isma मैं जब कि अभीकारत पर 4, उपर कम है, तो एक काम करते हैं हम कौण सी संख्यों से गुड़ा कर दें कि 2 4 बच्चों आप 2 से गुड़ा करेंगे, बल्कि पूरी रियक्शन पर 2 से गुड़ा हो जाएगा, ठीक है, तो 2 से गुड़ा हो गया तो बच्चों बढ़े दो दुना कारक में भी होगा तो बनेगा 2F e हो गया अभी कारक में और कुछ नहीं है अब यह है अभी कारक में यह मंडल में अभी क्रिया आपको पता है यह कैसे अभी क्रिया करेगा तो जो हमारे पास यह से टू ऐसी और एक यह और दो यह तो यह तो यह F2O3 बनानेगा और 4H यहां से आके बाहर हो जाएंगे यह जो 4H वापस बन रहे है बच्छों यह 4H वापस फिर से 4H वापस फिर से क्या बनाने की काम में हैंगे जल बनाने की काम में हैंगे अब हमारे पास यह जो F2O3 है यह F2O3 जल के सतह पर जो जल खटा हो रहा है यह देखे कैथोड पर जो जल खटा हो रहा है उसके कोई X अड़ों के साथ F2O3 जल के कोई X अड़ों के साथ क्रिया करके F2O3.XH2O बना लेगा जिसे जल के कहते हैं तो बेटा यह था संचारण संचारण तथ मैंने विधी भी आपको बताई बोल भी रहा था इस प्रश्ट आपको कर रहा था साथ साथ उसकी यह रासायनी का भी क्रिया है इससे आप बहतर तरीके से सीखें और समझें इसके बाद एक लास्ट टॉपिक है कि यह जो धातु है जिन में संचारण की क्रिया हो रही है इन संचारण की क्रिया ना हो यानि धातु के नश्ट ना हो क्या कर सकते हैं तो पहला उपायत बिलकुल सीधा है आप धातु को वाई मंडल के संपर्क में जाने ही नहीं नहीं देंगे तो ना अक्सिजन ना नमी कुछ नहीं मिलेगी आपकी धातु संचारण नहीं होगी नश्ट नहीं होगी दूसरा काम आप यह कर सकते हैं जो धातु की जो सताय होती है धातु की सताय पर पेंट कर दीजे इससे भी आपकी धातु संचारण नहीं होगी तो यह थी ब झाल झाल